आज हम chapter 10 के उन important question के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जो RACAT के exam में repeat होते रहते हैं तो चलिए हम बात करते हमारे पहले question के बारे में हमारा पहला question है name name match से कौन सा mobile OS नहीं है कि कौन सा option है जो एक mobile operating system का example नहीं है हमारे बास में options है Android, iOS, Windows and Linux OS तो Linux OS है वो एक mobile का operating system नहीं है जबकि Android, iOS and Windows ये तिनो mobile का operating system है तो हमारा correct answer क्या है इस question का वो है Linux OS ये एक mobile operating system नहीं है हमारा अगला question है mobile app के संदर्व में E-PDS का पूर्ण रूप क्या है तो E-PDS का पूर्ण रूप है Electronic Public Distribution System correct answer है हमारा B हमारा अगला question है वो है hard sport के लिए किस connectivity के आवसकता होती है तो hard sport के लिए आपको Wi-Fi के आवसकता होती है जिसके मादम से आप internet से connect हो सकते हो तो हमारा correct answer है A, Wi-Fi हमारा अगला question है वो है GPS का पूरा नाम क्या है तो GPS का पूरा नाम है Global Positioning System तो हमारा correct answer है C हमारा अगला question है वो है निमन मैंस से कौन सा एक Mobile Operating System है तो options के बारे में जान लेते है Windows, iOS, Android या सभी तो हमारा correct answer है जिस सभी Mobile Operating System होते है जिसमें Windows, iOS एंड Android ये तिनों ही Mobile Operating System के टाइप है तो हमारा correct answer है D, All हमारा अगला question है वो है नविंतम Android Mobile Operating System कौन सा है तो जो अभी latest Android Mobile Operating System है वो है Noget तो हमारा correct answer हुआ D हमारा अगला question है नीचे दिएगे screen lock में से कौन से screen lock Android device पर उपलग्द है पैटर्न, पिन, पास्वर्ट या उपर के सभी तो हमारा correct answer है उपर के सभी अंडरोड डिवाइस में जो उपलग्द and screen lock के options होते है वो होते है पैटर्न, पिन, पास्वर्ट तो हमारा correct answer है उपर के सभी D हमारा अगला question है वो है फूल फॉर्म ओफ वाइफाई कि वाइफाई का पूरा नाम क्या है वाइफाई का पूरा नाम है वाइरलेस फाइडलिटी तो हमारा correct answer है A तो हमारा अगला question है वो है गूगल के द्वारा पहला Android operating system कब बनाया गया तो गूगल के द्वारा पहला Android operating system बनाया गया था September 2008 में तो हमारा correct answer है A September 2008 तो हमारा अगला question है दो या दो से अधिक डिवाइसों के बीच फाइलों को इस्तानांतरन करने के लिए लोग पिर एप्लिकेशन कौन से है तो वो है हमारी ShareIt Mobile Application जिसके माध्यम से आप दो डिवाइसों के बीच में फाइले ट्रांसपर कर सकते हो तो हमारा Correct Transfer है B ShareIt अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप एक लाइक कीजिए और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए CNC Inportec आपके हमेशा उजवल बविस्ते की कामना करता है